आदरणीय बाबूलाल मरांडी जी से आग्रह है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी को अंग वस्त्र वस्त्र दे करके स्वागत करेंगे। अब मैं आग्रह करती हूँ केंद्र सरकार के मंत्री आदरणीय अर्जुन मुंडा जी से चित-, चित्र देकर स्वागत करेंगे। अब मैं आग्रह करती हूँ कि हमारे इस सिंहभूम लोकसभा की लोकप्रिय सांसद साहब बीजेपी प्रत्याशी गीता कोड़ा जी और साथ में सभी हमारे इस क्षेत्र की डायनामिक लेडी यहाँ पे उपस्थित सभी मंच में उपस्थित हमारी बहनों से आग्रह करती हूँ कि चित्र दे करके स्वागत करेंगे। अब स्वागत कर रहे हैं हमारे गीता कोड़ा जी और शकुंतला माली जी और दुर्गावती बोईपाई जी और मलती गिलवा जी, लालमुनि पूर्ति जी, शकुंतला माली जी, सभी महिला बहनों की ओर से स्वागत किया गया। अब मैं आग्रह करती हूँ Jharkhand प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय बाबूलाल मरांडी जी, आप स्वा-, स्वागत भाषण देंगे।
आज हम सब लोगों के बीच उपस्थित देश के प्रधानमंत्री और इस धरती के सबसे लोकप्रिय नेता आदरणीय श्री नरेंद्र भाई मोदी जी और मंच पर उपस्थित भारत सरकार के मंत्री और खूंटी लोकसभा क्षेत्र से प्रत्याशी श्री अर्जुन मुंडा जी, मंच पर उपस्थित आपके इस चाईबासा क्षेत्र से प्रत्याशी श्रीमती गीता कोड़ा जी और आजसू पार्टी के नेता श्री सुदेश महतो जी और मंच पर उपस्थित पूर्व विधायकगण और पूर्व सांसदगण, पदाधिकारीगण और यहाँ उपस्थित बहनों और भाइयों, प्रेस के साथियों, सबसे पहले इस देश के प्रधान यशस्वी प्रधानमंत्री जी का मैं इस कोल्हान की धरती पर और सेरेंगिया घाटी में शहीद हुए इन वीर सपूतों की कर्म भूमि में देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का मैं स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। और साथ ही मैं आप सब लोगों से इतना ही सिर्फ निवेदन कर रहा हूं कि तेरह तारीख को यहाँ चुनाव है और तेरह तारीख को हम सब लोगों को आपके इस मंच पर दो दो प्रत्याशी यहाँ उपस्थित हैं। चाईबासा सिंहभूम लोकसभा क्षेत्र से श्रीमती गीता कोड़ा जी और खूंटी लोकसभा क्षेत्र से श्री अर्जुन मुंडा जी, आप दोनों ही दोनों प्रत्याशी को कमल फूल छाप में वोट दे करके हमें विजय बनाना है। यही निवेदन और यही अपील करने के लिए खड़ा हुआ। और साथ ही मैं इतना जरूर कहूंगा क्योंकि Jharkhand प्रदेश में हम सब लोग जिन लोगों से लड़ रहे हैं वो लोग झूठ और फरेब को ये लोग खूब फैला रहे हैं। हमें उन लोगों से सावधान रहना होगा। हम सब ने देखा कि आज तक जेएमएम के लोग, कांग्रेस के लोग कहते थे कि वह Hemant सोरेन को ईडी ने गलत तरीके से उनको गिरफ्तार किया है, लेकिन आज ही रांची हाई कोर्ट का जजमेंट आया। उस जजमेंट ने हाई कोर्ट ने मोहर लगाया कि Hemant सोरेन की गिरफ्तारी वाजिब है, क्योंकि उन्होंने इस राज्य में गड़बड़ किया था, सत्ता का उन्होंने दुरुपयोग किया था। आज वही लोग सत्ता में यहाँ बैठे हुए, उन्हीं लोगों के साथ हम सब लोगों की लड़ाई है। और साथ ही मैं इतना जरूर कहूँगा, क्योंकि कांग्रेस पार्टी हो, Jharkhand मुक्ति मोर्चा हो, ये लोग Jharkhand के भी विरोधी है और ये लोग विकास के भी विरोधी है। इसलिए आप देखें कि इन लोगों के कालखंड में Jharkhand भी नहीं बना। इन लोगों के शासन के कालखंड में 50-55 साल तक कांग्रेस ने देश में राज किया था, लेकिन Jharkhand की गांवों तक सड़कें भी नहीं पहुंची थी, घरों तक बिजली भी नहीं पहुंचा था। जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बने, तो आज गांव तक सड़क भी पहुंच गया, घरों तक बिजली भी पहुंच गया और देश में गरीबों को आज भोजन की भी देश के प्रधानमंत्री चिंता कर रहे हैं। और इसीलिए मैं कहूंगा कि 24 में फिर से हमें देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को बनाना है। उसके लिए यहाँ से गीता कोड़ा को और अर्जुन मुंडा जी को जिताना है। और इन्हीं शब्दों के साथ हम देश के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी को मैं आमंत्रित करता हूं, आप सब यहाँ उपस्थित जन समूह को संबोधित करें। बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय नरेंद्र मोदी जी।
जोहार। ये महान आदिवासी क्रांतिकारियों की धरती है। ये भगवान बिरसा मुंडा की भूमि है। इस धरती को, सिंहभूम को मेरा प्रणाम, मेरा शत शत नमन। आज आप इतनी बड़ी संख्या में हम सबको आशीर्वाद देने आए हैं। आपका ये प्यार, आपका ये आशीर्वाद, यही यही मोदी की ताकत है। ऐसा करो, अंदर वाला, अंदर वाला, हाँ। साथियों, भाजपा और Jharkhand का ये जो रिश्ता है ना, वो रिश्ता दिल का है। Jharkhand को, यहां के लोगों की भावनाओं को अगर कोई समझता है और अगर सुलझाता है तो वो सिर्फ और सिर्फ भाजपा ही है। हमें हमेशा पता होता है कि आपके मन में क्या है, यहां के लोग क्या चाहते हैं। अलग Jharkhand बने, किसने बनाया? अटल बिहारी वाजपेयी ने बनाया, भाजपा ने बनाया। कांग्रेस ने क्या किया? Jharkhand का घोर विरोध किया। और बिहार के कुछ नेता तो चिल्ला चिल्ला कर कहते थे कि मेरे डेड बॉडी पे Jharkhand बनेगा। वो आजकल इंडिया अलायंस में बैठे हुए हैं। ये भाजपा की ताकत थी, अटल बिहारी वाजपेयी की दीर्घ दृष्टि थी कि Jharkhand बना, यहां के विकास पर ब्रेक लगा देने वाली कौन? कांग्रेस। कांग्रेस को मंजूर नहीं था कि यहां के संसाधन आपके काम आए। वो दिल्ली के एयर कंडीशन कमरों में बैठकर यहां की योजनाएं बनाते थे, एक रुपया देते थे, उसमें से पचासी पैसा मार लेते थे। मोदी ने कहा, पूरा अगर एक रुपया भेजता हूं तो पूरा सौ पैसा सीधा आपके अकाउंट में जाएगा। मोदी ने कहा, योजना सिर्फ दिल्ली से ही क्यों शुरू हो? क्या सब कुछ दिल्ली से ही होगा क्या? क्या मेरा Jharkhand दिल्ली से कम है क्या? देश के हर कोने से शुरू हो। हमने बाबा साहब आंबेडकर की जयंती पर आयुष्मान भारत योजना लॉन्च की। कहां से की? Jharkhand की भूमि से की। और आज इस योजना से करोड़ों गरीबों को पांच लाख रुपए तक का मुफ्त इलाज मिल रहा है। मुद्रा, मुद्रा योजना शुरू की, नौजवानों के हाथ को मजबूत करने वाली, नौजवानों को अवसर देने वाली मुद्रा योजना, देश के युवाओं का भाग्य बदलने वाली इतनी बड़ी योजना कहां से शुरू हुई? हमने Jharkhand के दुमका से उसका प्रारंभ किया। मुद्रा योजना ने करोड़ों नौजवानों को अपने मन का काम करने के लिए पैसे दिए। पीएम जनमन योजना, कहां से शुरू हुई? Jharkhand से, भगवान बिरसा मुंडा के गांव से। चौबीस हजार करोड़ रुपए की ये योजना अति पिछड़े आदिवासी भाई बहनों की जिंदगी बदल रही है। विकसित भारत वाली मोदी की गारंटी की गाड़ी कहां से शुरू हुई? यहां Jharkhand के खूंटी से। और इसलिए ही तो मैं कहता हूं, Jharkhand और भाजपा का दिल का नाता है, दिल का। और मेरे लिए दिल्ली से बढ़कर ये दिल का नाता है Jharkhand का। और इसलिए आज Jharkhand हर कोने में विश्वास के साथ, उमंग के साथ, उसका उस उत्साह के साथ एक ही बात कह रहा है, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार। साथियों, सिंहभूम और Jharkhand की धरती आदिवासी क्रांतिकारियों की धरती है, लेकिन कांग्रेस ने आदिवासियों के बलिदान को कभी सम्मान नहीं दिया। कांग्रेस आजादी का पूरा श्रेय केवल एक परिवार को देना चाहती है। ये भाजपा है जिसने भगवान बिरसा मुंडा के जन्मदिन को एक और पहचान दी। हमने इस दिन को जनजातीय गौरव दिवस मनाने की शुरुआत की है। देश के कोने-कोने में भगवान बिरसा मुंडा का जयगान शुरू किया है। मैंने खुद रांची में भगवान बिरसा मुंडा के बलिदान स्थल पर म्यूजियम का लोकार्पण किया है। हम देश भर में आदिवासी गौरव के लिए जनजातीय म्यूजियम बना रहे हैं। लेकिन साथियों, कांग्रेस और उसके साथी क्या कहते हैं, ये भी आपके लिए जानना जरूरी है। कांग्रेस को आदिवासी इतिहास का सम्मान पसंद नहीं है। वो आप जनजातीय समाज के लोगों को आगे नहीं बढ़ने देना चाहते। साथियों, देश की माननीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी पहले Jharkhand की ही राज्यपाल थी, याद है ना? कांग्रेस और इंडी गठबंधन ने एक आदिवासी महिला को भारत के राष्ट्रपति बनाने का घोर विरोध किया। आदिवासी महिला भी देश के सर्वोच्च पद पर बैठ सकती है, इस बात को पचा नहीं पा रहे थे। साथियों, Jharkhand के जल, जंगल, जमीन पर हमारे आदिवासी भाई बहनों का अधिकार है, लेकिन जेएमएम और कांग्रेस इसे अपनी जागीर समझते हैं। तभी तो Jharkhand के हर संसाधन की खुली लूट चल रही है। इतना बड़ा शराब घोटाला यहां की Jharkhand मुक्ति मोर्चा की सरकार ने किया। पूरे राज्य के खान खनिज को, बालू को अवैध खनन कर लूटा जा रहा है और पार्टी के छुटभैया नेता से लेकर पूर्व मुख्यमंत्री तक सबके सब इसमें जुटे हैं।
उनके इलाके में ही सैकड़ों करोड़ रुपयों के अवैध खनन घोटाला हुआ है। और ये लोग इतने पर ही नहीं रुके, इन्होंने आदिवासियों की जमीनें लूटने के बाद हमारे देश की सेना, सेना की जमीन पर भी आंख गड़ा कर रखी है। इतना बड़ा जमीन घोटाला जेएमएम के लोगों ने किया है। कांग्रेस, Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने मिलकर Jharkhand के मान सम्मान को चोट पहुंचाई है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, यहां नौजवानों से पूछना चाहता हूं, मैं मेरी माताओं बहनों से पूछना चाहता हूं, क्या Jharkhand को लूटने वाले को आप इन्हें माफ कर देंगे क्या? माफ करेंगे क्या? माफ करेंगे क्या? साथियों, कांग्रेस और जेएमएम में बहुत बड़ी रेस चल रही है, लूट करने की रेस, भ्रष्टाचार करने की रेस। यहां कांग्रेसी सांसद के ठिकाने से 300 करोड़ रुपए नगद बरामद हुए। 300 करोड़ से ज्यादा केवल कैश, नगद। और आपने देखा होगा बैंकों से नोटें गिनने के लिए मशीनें लानी पड़ी और मशीनें हाँफती थी नोटें गिनते गिनते, थक जाती थी। Jharkhand को लूटने की रेस कहां कहां तक पहुंच गई है। भाइयों बहनों, आप मुझे जवाब दीजिए, ये जो लूट का पैसा निकल रहा है, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, ये पैसा किसका है? ये पैसा किसका है? ये पैसा किसका है? ये पैसा, ये संपत्ति, ये मेरे Jharkhand के गांव, गरीब, मजदूर, किसान, दलित, आदिवासी, ये आपका पैसा है।
ये आपके पैसे की लूट है कि नहीं है? ये आपके पैसे की लूट है कि नहीं है? भाइयों बहनों, कांग्रेस और जेएमएम आपसे किस मुंह से वोट मांगने आते हैं? ये कितने बेशरम है। लूट में पकड़े जाते हैं पर परवाह नहीं है। अब उनको दिल्ली में सरकार क्यों बनानी है? क्या आपका भला करने के लिए सरकार बनानी है क्या? क्या देश के नौजवानों का भविष्य बनाने के लिए सरकार बनानी है क्या? क्या ये दिल्ली में सरकार बनाकर ये पूरे देश में बेलगाम लूट नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? 2014 के पहले भी इस देश को लूटने के सिवाय इन्होंने कुछ भी नहीं किया है। साथियों, इंडी गठबंधन ने Jharkhand के साथ सबसे बड़ा धोखा किया है। जिस आरजेडी ने अलग Jharkhand का सबसे ज्यादा विरोध किया, जिस नेता ने यहां सबसे ज्यादा अत्याचार किए, आज Jharkhand मुक्ति मोर्चा उन्हीं की गोद में जाकर के बैठ गया है, उनके साथ गठबंधन किया है। जो इंडी गठबंधन बिहार में जंगल राज लाया था, वही जंगल राज ये लोग Jharkhand में और ज्यादा फैलाने में लगे हुए हैं। अब तो आए दिन यहां व्यापारियों को फिरौती के लिए फोन आते हैं, अपराधियों को सीधे सरकार से संरक्षण मिल रहा है। इनकी सरकार में आदिवासियों की सरेआम हत्या होती है। ये आदिवासी समाज में अपराधियों का डर कायम रखना चाहते हैं।
आप मुझे बताइए, Jharkhand को भ्रष्टाचार और जंगल राज की आग में झोंकने वाले को सजा मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए? सजा मिलनी चाहिए कि नहीं? सजा मिलनी चाहिए कि नहीं? सजा मिलनी चाहिए कि नहीं? आपका हक लूटने वालों को सजा देने के लिए देश को आपके आशीर्वाद की जरूरत है। साथियों, एक और आदिवासी विरोधी मानसिकता वाली कांग्रेस है, दूसरी ओर हमारे लिए आदिवासियों का विकास पहली प्राथमिकता है। आदिवासी समाज के विकास के लिए सबसे पहले अलग जनजातीय मंत्रालय किसने बनाया? बीजेपी ने। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने पहली बार जनजातीय समाज के लिए अलग मंत्रालय बनाया, अलग बजट बनाया, तब जाकर के हमारे जनजातीय क्षेत्रों में आज विकास प्रारंभ हुआ। जनजातीय समाज के युवाओं के लिए आज बड़ी संख्या में एकलव्य आवासीय स्कूल कौन बनवा रहा है? बीजेपी। यहां भी एकलव्य विद्यालय का निर्माण तेजी से हो रहा है। आपने देखा होगा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई, इसमें स्थानीय भाषाओं, जनजातीय भाषाओं में शिक्षा देने का फैसला किया तो ये बीजेपी ने किया। आप मुझे बताइए भाई, क्या हमारे जनजातीय बेटे बेटी डॉक्टर बनने चाहिए कि नहीं बनने चाहिए? जरा पूरी ताकत से जवाब दो। हमारे जनजातीय परिवारों के बेटे डॉक्टर बनने चाहिए कि नहीं बनना चाहिए? हमारी बेटियां डॉक्टर बननी चाहिए कि नहीं बननी चाहिए? वो इंजीनियर बननी चाहिए कि नहीं बननी चाहिए? वो वैज्ञानिक बननी चाहिए कि नहीं बननी चाहिए? लेकिन इन्होंने तो हालत ऐसी रखी थी कि अगर आपको अंग्रेजी नहीं आता है तो आप पढ़ाई भी नहीं कर सकते हो, डॉक्टर की बात छोड़ दो।
गरीब का बेटा, गरीब की बेटी अंग्रेजी पढ़ने के लिए शहर में कहां जाएंगे, खर्चा कहां से लाएंगे? लेकिन ये आपका भाई, ये आपका बेटा दिल्ली में बैठा है, वो आपका दर्द जानता है। और इसलिए मैंने कहा, अरे डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, वैज्ञानिक हो, वो अपनी मातृभाषा में पढ़ेगा तो भी डॉक्टर बनेगा, इंजीनियर बनेगा, वैज्ञानिक बनेगा। जनजातीय युवाओं को खेलों में आगे बढ़ाने का काम आज भारतीय जनता पार्टी कर रही है और उसका सबसे बड़ा लाभ मेरे वीर बेटे बेटी जो जनजातीय समाज से आते हैं, वो आज देश का नाम रोशन कर रहे हैं। कांग्रेस ने तो आदिवासी इलाकों को अपने हाल पर छोड़ दिया था। आकांक्षी जिला योजना से, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट से आदिवासी जिलों का विकास आज भारतीय जनता पार्टी कर रही है। बीते 10 वर्षों में बीजेपी सरकार ने वो काम करके दिए हैं जिनका जनजातीय समाज को 6 दशकों से इंतजार था। भाइयों और बहनों, हमारे आदिवासी समाज में सिकल सेल एनीमिया ये बहुत बड़ी खतरनाक बीमारी होती है। पहले किसी भी सरकार ने इसकी चिंता नहीं की। हमारी सरकार ने सिकल सेल एनीमिया के खिलाफ राष्ट्रीय स्तर पर अभियान चलाया है। चाईबासा में हमारी सरकार मेडिकल कॉलेज का निर्माण भी करा रही है। अब यहां के लोगों को इलाज के लिए दूर नहीं जाना पड़ेगा और यहीं के बच्चे यहीं से डॉक्टर बन के निकलेंगे। साथियों, 10 वर्षों ने मोदी ने आदिवासी भाई बहनों के लिए मकान, बिजली, पानी और सिलेंडर जैसी सुविधाएं दी है। हमारे प्रयासों से Jharkhand में 18 लाख परिवारों को पक्के मकान मिले हैं।
ढाई करोड़ से ज्यादा लोगों को हर महीने मुफ्त राशन मिल रहा है, ताकि गरीब के घर का चूल्हा कभी बुझना नहीं चाहिए, गरीब का बच्चा कभी भूखा सोने के लिए मजबूर नहीं होना चाहिए। करीब 33 लाख घरों को पानी का कनेक्शन दिया गया है। मोदी का प्रयास है कि गरीब, आदिवासी, हमारी महिलाओं का सामर्थ्य बढ़े, वो आगे बढ़े। लेकिन दूसरी ओर कांग्रेस आपकी संपत्ति पर डाका डालना चाहती है। कांग्रेस पार्टी ने कहा है कि वो सरकार में आएगी तो देश में सबकी संपत्ति की जांच कराएगी। चोरों की संपत्ति की जांच कराने का विरोध करते हैं और नागरिकों की संपत्ति की जांच करवाएंगे। आपके पास चांदी कितनी है, सोना कितना है, शादी के समय आपको स्त्री धन कितना मिला था, सबकी जांच। खेत कितना है, कहां है, बेटा कहां रहता है, सबकी जांच करने की घोषणा की है। और ये क्यों करना चाहते हैं मालूम है? वो कहेंगे इससे ज्यादा तुम नहीं रख सकते हो। अगर 10 एकड़ भूमि है तो 5 एकड़ भूमि कांग्रेस की सरकार को दे दो। अगर ए-, एक ट्रैक्टर है तो अब तुम ट्रैक्टर नहीं रख सकते हो, किसी के साथ भागीदारी करनी पड़ेगी। आपकी संपत्ति छीनकर कांग्रेस अपनी वोट बैंक में जिन्होंने वोट जिहाद की घोषणा की है उनको देने का उन्होंने प्लान बनाया हुआ है। कांग्रेस के नेता कहते हैं कि देश की संपत्ति पर पहला हक माइनॉरिटी में का मतलब मुसलमान का है। मोदी कहता है देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मेरे दलित, मेरे आदिवासी, मेरे गरीब भाई बहनों का, माताओं, बेटे बेटियों का है।
साथियों, अब कांग्रेस की नजर, ये मैं गंभीर बात बता रहा हूं आपको, अब कांग्रेस की नजर दलितों, पिछड़ों, आदिवासी, ओबीसी, इनके आरक्षण पर डाका डालने का इरादा है। उनको गुस्सा है कि आज देश भर में सबसे ज्यादा आदिवासी एमएलए किसके? बीजेपी के। देश भर में सबसे आदिवासी एमपी किसके? बीजेपी के। देश भर में दलित एमपी किसके ज्यादा? बीजेपी के। राज्यों में दलित एमएलए किसके ज्यादा? बीजेपी के। कांग्रेस को गुस्सा है कि आदिवासी, ये दलित, ये ओबीसी बीजेपी का समर्थन करते हैं, अब उनको शिक्षा करने का उनका मन है। और तो वो इतने गुस्से में है कि आपको जो आरक्षण बाबा साहब आंबेडकर ने दिया है, आपको जो संविधान बाबा साहब आंबेडकर ने दिया है, उनकी पीठ में छुरा भोंककर आपको जो रिजर्वेशन मिला है, आरक्षण मिला है, उसमें वो लूट करके मुसलमानों को धर्म के आधार पर डाका डाल के उनको देना चाहते हैं। क्या हम ऐसा करने देंगे? क्या इनको संविधान के ऊपर खिलवाड़ करने देंगे क्या? ये बिहार के आरजेडी के नेता, ये कांग्रेस के नेता माथे पर संविधान की किताब रख के नाच रहे हैं और संविधान के साथ धोखा कर रहे हैं। मैं बताता हूं कैसे करते हैं। अभी कर्नाटका में उन्होंने रातों रात एक फतवा निकाला, एक ऑर्डर निकाला, रातों रात थप्पा मार दिया। ऑर्डर क्या कि कर्नाटका में, एक मिनट एक मिनट सुनिए सुनिए भाई, पहला पहले जरा सुनिए, बाद में मोदी मोदी करिए, पहला ढंग से सुनिए।
ये काम में आने वाली बात है, समझने वाली बात है। कर्नाटका में रातों रात उन्होंने एक फतवा निकाला, और फतवा क्या निकाला? कर्नाटका में जितने मुसलमान है, जितने, कितना ही पढ़ा लिखा क्यों न हो, कितना ही अमीर क्यों न हो, कितना ही बड़े घराने का क्यों न हो, बस वो मुसलमान है, तो उन्होंने फतवा निकाला कि कर्नाटका के सारे मुसलमान ओबीसी है। रातों रात ओबीसी हो गए। और ओबीसी को जो 27% आरक्षण मिलता था, रातों रात उसकी लूट उनके खाते में चली गई। देश देखता रह गया। और ये पूरा मॉडल देश में लागू करना चाहते हैं। क्या ये करने देंगे? क्या ये हम करने देंगे क्या? और कांग्रेस वाले, जेएमएम वाले, आरजेडी वाले, कान खोल के सुन लो, जब तक मोदी जिंदा है, जब तक मोदी जिंदा है, तुम संविधान को हाथ नहीं लगा पाओगे। जब तक मोदी जिंदा है, तुम आदिवासियों का आरक्षण नहीं लूट पाओगे। जब तक मोदी जिंदा है, तुम दलितों के आरक्षण को लूट नहीं पाओगे। जब तक मोदी जिंदा है, तुम ओबीसी के आरक्षण को लूट नहीं पाओगे। भाइयों बहनों, मेरी आप सबको गारंटी है, भारतीय जनता पार्टी की गारंटी है, दुनिया की कोई ताकत हमारे संविधान को हाथ नहीं लगा सकती। बाबा साहब आंबेडकर ने जो आरक्षण दिया है उसको कोई हाथ नहीं लगा सकता है। ये मोदी की गारंटी है। साथियों, मैं पिछले 10 दिन से कांग्रेस को 3 चुनौतियां देता हूं और मैं उनको कहता हूं तुम लिखित में देश को कहो, मैं तो खुलेआम आरोप करता हूं, तुम लिखित में देश को बताओ, कांग्रेस लिख करके दे कि वो एससी, एसटी, ओबीसी का आरक्षण काटकर धर्म के आधार पर मुस्लिमों को नहीं देंगे। लिख करके दो, नहीं देते हैं।
कांग्रेस का कोई नेता इसका जवाब देने को तैयार नहीं है। आप मुझे बताइए, बाबा साहब ने आरक्षण का जो अधिकार आपको दिया है, क्या हम कांग्रेस को छीनने देंगे क्या? अगर मोदी आपके लिए लड़ना चाहता है, मरना चाहता है, तो मोदी को आशीर्वाद मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? भाई और बहनों, कांग्रेस, जेएमएम और उन सहयोगी अपने वोट बैंक के लिए कुछ भी कर रहे हैं। ये लोग Jharkhand में घुसपैठियों को ठिकाना दे रहे हैं। एक घुसपैठिए हमारे आदिवासी भाई बहनों की जमीन पर कब्जा कर रहे हैं। संथाल परगना जैसी जगहों पर इस घुसपैठ के कारण आदिवासियों की संख्या घट रही है। हमारी बहन बेटियों की इज्जत सुरक्षित नहीं है। यही खेल इन लोगों ने बंगाल में खेला था। बंगाल के आदिवासी इलाकों में लोग घुसपैठियों को आतंक से जूझ रहे हैं, लोगों का जीवन सुरक्षित नहीं है। ऐसा ही यह हाल यहां Jharkhand में बनाना चाहते हैं, लेकिन जेएमएम सरकार वोट बैंक की भूख में वोट पाने के लिए आंख मूंद कर ये पाप कर रही है। साथियों, 13 मई को आपका वोट Jharkhand के विकास और सुरक्षा की गारंटी बनने वाला है। आपका जो भरोसा मोदी पर है, उसे आपको कमल का बटन दबाकर ये वोट मुझ तक पहुंचाना है, मोदी के खाते में जमा करवाना है। सिंहभूम से भाजपा प्रत्याशी बहन गीता कोड़ा और खूंटी से मेरे साथी अर्जुन मुंडा, उनको दिया आपका वोट मोदी को मजबूत करेगा। इनको मिला आपका वोट सीधा सीधा मोदी तक जाएगा। तो आप घर घर जाएंगे, घर घर जाएंगे, ज्यादा मतदान कराएंगे? मुझे सबसे जवाब चाहिए। घर घर जाएंगे, ज्यादा मतदान कराएंगे, सबसे ज्यादा वोटों से जिताएंगे, सब पोलिंग बूथ जिताएंगे। तो एक काम कीजिए, अपना मोबाइल फोन निकालिए और उसका फ्लैश लाइट चालू कीजिए। सबके सब अपना मोबाइल फोन की फ्लैश लाइट चालू कीजिए। सबके सब अपने मोबाइल की फ्लैश लाइट चालू कीजिए। सबके मोबाइल की फ्लैश लाइट चले। मेरा एक काम करेंगे, मेरा एक काम करेंगे। देखिए, यहां से जाकर के परिवारों में जाना और कहना मोदी जी आए थे और मोदी जी ने आपको जहार जोहार कहा है। मोदी का जोहार पहुंचाओगे घर घर में, हर घर में मेरा जोहार पहुंचाओगे। बोलिए भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद।